नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और आपका स्वागत करती हूं आपके और अपने मेरे दोनों के यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले बिलीव इन कर्मा। आपकी ज़िंदगी के अंदर सब कुछ राइट हो जाए और आपकी लाइफ बहुत खूबसूरत हो जाए। घर के सभी पितरों को मेरा नतमस्तक होकर प्रणाम और घर की सभी मम्मियों को, आंटियों को कोटि कोटि प्रणाम। जब भी दादी नानियाँ घर में खाली बैठी हों तो सावन के इस पावन महीने का सबसे पहला उपाय तो उनको आप मेरी वीडियो चला कर दे दें ताकि उनको अपने ज़माने की पुरानी बातें याद आएँ। सावन के महीने के अंदर, पुराने ज़माने के अंदर एक एक नियम को फॉलो किया जाता था। घर परिवर्तन नहीं करते थे और कोशिश करते थे कि दही दूध और जो दही दूध का इस्तेमाल कम से कम हो, पनीर का इस्तेमाल कम से कम हो। और सावन में लड़कियां अपने घर आती थी, झूले डलते थे हर आंगन में, घेवर खाया जाता था। सावन के इस पावन महीने में हरी सब्जियों को कम खाया जाता था। सावन के इस पावन महीने में लोग ब्रह्मचर्य का पालन करते थे। सावन के इस पावन महीने में लड़कियों को उनके मायके भेजने का कारण ही ये था कि लड़का और लड़की एक दूसरे से दूर रहें। लेकिन यकीनन अब इनमें से कौन बातों को मानता है। पहले ज़माने के लोग अगर ड्रिंक करते थे, नॉनवेज खाते थे तो वो सावन के महीने में छोड़ देते थे। चलिए, हम प्राचीन काल की बातें तो नहीं कर सकते, हम उतनी बड़ी-बड़ी चीज़ें तो नहीं कर सकते, लेकिन अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत और बेहतर बनाने के लिए, अपनी ज़िंदगी में कुछ बदलाव करने के लिए हम छोटी-छोटी चीज़ें तो कर सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में मेरे पास एक आंटी आई, उन्होंने बोला कि मेरी बहन की बेटी ने आपके लिए मैसेज भिजवाया है कि राखी जी को बोलना मैं उन्हें फॉलो करती हूँ, thank you so much. आपकी, आपने कहा था ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स कैंसिल होंगे और कैंसिल हो गए, इससे बेहद बे, बच्चे बेहद खुश हैं और उनको thank you बोलना, बस उनसे बोलना कि वो ना थोड़ा धीरे बोलें, वो बहुत जल्दी जल्दी बोलती हैं। I am sorry बेटा, मैं लाख कोशिश भी कर लूँ ना, मैं धीरे बोलना शुरू करती हूँ लेकिन फिर मेरी स्पीड वहीं पहुँच जाती है। तो अंत में मैंने ये महसूस किया कि मेरी ना, मेरा ये स्टाइल है, it is not copy, ये मेरे इनर अंदर से आता है। जब मैं आपको उपाय बताने लगती हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं देव को कुछ समझा रही हूँ, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं अपने परिवार का कुछ भला करने आ रही हूँ। ये ना सब कुछ यहाँ से निकलता है, मैं सच बोल रही हूँ। कुछ भी मैं दिल से चाहती हूँ, मेरे मेरे बस में होना, मैं आप लोगों का हाथ पकड़ पकड़ कर आपके घर आकर आपसे उपाय करवाऊँ, लेकिन वो मेरे बस में नहीं है। तो जितना मैं कर सकती हूँ उतना मैं करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपका और मेरा और इस यूट्यूब परिवार का भला हो। I am trying my best कि किसी तरह की कोई प्रॉब्लम्स का सामना हमें ना करना पड़े। अगर मैं ज़रा जल्दी जल्दी बोलती हूँ तो वीडियो को दो बार सुन लिया कीजिए, कान पकड़कर माफ़ी मांगती हूँ, I am sorry बोलती हूँ, लेकिन I am trying to change myself. आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगी सावन और नवग्रह। जी हाँ, नवग्रह के उपाय बताऊंगी कि सावन में नवग्रह को अच्छा करने के लिए हम क्या करें। सबसे पहले परमपिता परमात्मा सूर्यदेव की बात कर लेते हैं। सूर्य देवता ग्रहों के अंदर हमारी आत्मा होते हैं। खासकर वो लोग समझें इस उपाय को जिन्हें सरकारी नौकरी चाहिए, आत्मविश्वास बढ़ाना है। सूर्य को अच्छा करने के लिए जल और गुड़ मिलाकर शिवलिंग पर हर संडे अर्पण करें आप, इससे आपका सूर्य ग्रहण ग्रह अच्छा होगा। और ऐसा नहीं है कि केवल हर संडे करें, अगर हर रोज करेंगे तो ओए होए फिर तो कहना ही क्या। शिवलिंग पर लाल पुष्प अर्पण करने से भी आपका सूर्य ग्रह अच्छा होता है। इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, इससे आप सरकारी नौकरी पाते हैं, इससे आपको राजनेता की टिकट मिलती है, इससे नेता भी नेता बनते हैं आप और सरकार से जुड़े हुए काम होते हैं। संडे को ओम आदित्य नमः का जाप शिवलिंग के सामने करने से, उनके सामने बैठकर जाप करने से आपका सूर्य ग्रहण अच्छा होता है। तो ये मैंने आपको सूर्य के उपाय बताए। संडे संडे अपने पिता को सैर पर ले जाना, संडे के संडे अपने पिता को हाथ पकड़कर शिवालय ले जाने से भी आपका सूर्य ग्रह अच्छा होता है। अब बात करेंगे चंद्रमा। चंद्रमा मन का कारक, माँ का कारक। पंच अमृत शिवलिंग पर अर्पण करने से आपका चंद्र ग्रह अच्छा होता है, खासकर सोमवार, जिसमें दूध, दही, घी, चीनी और शहद मिलाकर शिवलिंग पर अर्पण करें तो आपका चंद्रमा अच्छा होता है। शिवलिंग पर सफेद पुष्प अर्पण करने से आपका चंद्रमा अच्छा होता है। ओम सोम सोमाय नमः का जाप करने से आपका चंद्रमा अच्छा होता है। अपनी हा माँ का हाथ पकड़कर शिवालय ले जाने से और माँ को शंकर भगवान के दर्शन कराने से आपका चंद्र ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर कच्चे चावल अर्पण करने से आपका सोमवार यानी कि आपका चंद्रमा अच्छा होता है। तो हम यहाँ पर आपको नवग्रह को सावन में कैसे स्ट्रॉन्ग और अच्छा करना है वो बता रहे हैं। अगर आपने अपनी कुंडली दिखा रखी है और आपको पता है आपका कौन सा ग्रह खराब है तो उसी के उपाय कर लीजिएगा। अभी इस वर्ष का राजा मंगल, इस वर्ष का राजा मंत्री, राजा और मंत्री दोनों मंगल है। तो मंगल ग्रह को तो अच्छा मुझे भी करना है और आपको भी करना है। अगर आपको अपना घर चाहिए तो भी ये उपाय कीजिए, अगर आपको डाइवोर्स नहीं करना तो भी ये उपाय कीजिए, और अगर आपको डाइवोर्स चाहिए तो भी ये उपाय कीजिए, जैसी आपकी कामना हो। शहद में दूध मिलाकर शिवलिंग पर अर्पण करने से मंगलवार वाले दिन आपका, मंगलवार वाले दिन से शुरू कीजिए, चाहे तो पूरे सावन कीजिए, इससे आपका मंगल ग्रह अच्छा होता है। आपको शिवलिंग पर लाल मसूर की दाल अर्पण करने से आपका मंगल ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर मंगलवार वाले दिन कपूर की आरती करने से आपका मंगल ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर अनार का रस चढ़ाने से आपका मंगल ग्रह अच्छा होता है। अपने भाई का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ शिवालय ले जाने से आपका मंगल ग्रह अच्छा होता है। बुध ग्रह, शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पण करने से, दूर्बा अर्पण करने से, भांग अर्पण करने से, इलायची अर्पण करने से बुधवार वाले दिन से शुरू कीजिए, आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर जल की धार में गंगा जल मिलाकर अर्पण करने से आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। ओम बुध बुधाय नमः का जाप करने से शिवलिंग के सामने बैठकर आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। पक्षियों को हरा चारा खिलाने से आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। अपनी छोटी बहन या बुआ को हाथ पकड़कर शिवालय ले जाने से आपका बुध ग्रह अच्छा होता है। गुरु शिवलिंग पर केसर अर्पण करने से, केसर मिश्रित पानी अर्पण करने से आपका विवाह होता है और आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। पार्वती माँ को हल्दी के पानी से नहलाने से आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। पीली मिठाई शिवलिंग पर पूरे सावन भोग लगाने से आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। केले का भोग लगाने से आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। अपने माता पिता या अपने गुरु को अपने साथ गुरुवार वाले दिन शिवालय ले जाने से आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर पीली सरसों चढ़ाने से आपका गुरु ग्रह अच्छा होता है। शुक्र ग्रह, शिवलिंग पर गुलाब का जल अर्पण करने से, गुलाब के फूल अर्पण करने से, गुलाब का इत्र अर्पण करने से, गुलाब का परफ्यूम इत्र अर्पण करने से आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। सफेद पुष्प अर्पण करने से खुशबू वाले आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। दही अर्पण करने से आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। खीर का सफेद खीर में केसर मिलाकर शुक्रवार वाले दिन शिवलिंग पर अर्पण करने से आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। अपनी पत्नी को अपने साथ शिवालय शुक्रवार ले जाने से आपका शुक्र ग्रह अच्छा होता है। शनि, शिवलिंग पर जल अर्पण करने से आपका शनि ग्रह अच्छा होता है। गन्ने का रस अर्पण करने से आपका शनि ग्रह अच्छा होता है। इमरती का शिवलिंग पर भोग लगाने से शनि ग्रह अच्छा होता है, मतलब आपका और भी अच्छा होना शुरू हो जाता है। नीले फूल शिवलिंग पर अर्पण करने से आपका शनि अच्छा होता है। शम्मी के पौधों की पत्तियां शिवलिंग पर अर्पण करने से आपका ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग में मंदिर में घी का दीपक जलाने से आपका शनि ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर काले तिल अर्पण करने से आपका ग्रह बहुत अच्छा होता है। शनि, अपने चाचा का हाथ पकड़कर मंदिर ले जाने से आपका शनि ग्रह शिवालय तक लेकर जाएं चाचा को, बहुत अच्छा होता है। बात राहु और केतु की, जल चढ़ाने से, धतूरा अर्पण करने से, झंडे लगाने से, आप हरी मूंग की दाल शिवलिंग पर अर्पण करने से शनिवार या बुधवार वाले दिन आपका बुध ग्रह और आपका राहु केतु ग्रह अच्छा होता है। शिवलिंग पर जौ अर्पण करने से भी आपका राहु और केतु ग्रह बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ हम बात कर रहे थे नवग्रह और सावन का क्या है आपस में कनेक्शन। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, कमेंट्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइएगा। हो सकता है आपके ग्रह बहुत अच्छे हो लेकिन किसी और का ग्रह अच्छा ना हो और उसको इस वीडियो की ज़रूरत हो, तो उस तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार, जय माता दी। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और फिर से आ गया सावन का महीना। अब सावन का महीना आया है तो आपके लिए मैं महामृत्युंजय की पूजा कराऊंगी, ऐसा आप सोच रहे होंगे। इस बार मैं आपके लिए और भी बड़ा सरप्राइज लेकर आई हूँ। आप तुरंत पेन और कागज़ उठाएं। पेन लाल रंग का होना चाहिए और कागज़ सफ़ेद रंग का होना चाहिए और आपका नाम लिखकर अपनी जो भी विश है, 1 2 3 4 5 6 विश, जो भी विश है उसे इस कागज़ पर लिख दीजिए और इस कागज़ को इस तरह से मोड़ दीजिए। फिर इस कागज़ को दोबारा इस तरह से मोड़िए और मोड़ने के बाद ये जो पवित्र धागा है मोली का, इसके ऊपर इस तरह से बांध दीजिए, ठीक है, इस तरह से बांध दीजिए और इस धागे को फिर तोड़ लीजिए। अब ये आपकी विश, मन्नत आपके नाम और गोत्र के साथ हम तक जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी कोरियर कर कर पहुंचा दीजिए। और ये मेरा एड्रेस है, this is my complete address with my phone numbers. जितनी जल्दी हो ये सावन से पहले आपके नाम और आपकी विश पहुंच जानी चाहिए। हम आपकी विश नहीं खोलेंगे, हम आपकी विश बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे। इस बार मैं आप लोगों के लिए करवाने जा रही हूँ 12 ज्योतिर्लिंगों की पूजा। 12 ज्योतिर्लिंग बनेंगे, उनका महा बड़ा एक बहुत बड़ी स्वरूप में पूजा होगी, रुद्राभिषेक होगा, लाइव जुड़ूंगी आपके साथ और आपकी पूजा के बाद उन 12 ज्योतिर्लिंगों पर आपका ये धागा खोलकर आपके इस कागज और विश को मिट्टी के शिवलिंग पर चिपका दिया जाएगा। सीधा संपर्क भगवान से। और हम आपकी महा बारह ज्योतिर्लिंगों की पूजा कराएंगे, जो हर इंसान का कराना एक सपना होता है, जिसमें लाखों रुपए का खर्चा आता है। मिट्टी के 12 ज्योतिर्लिंग बनेंगे, उनका श्रृंगार आएगा, उनकी आंखें आएंगी और उनके ऊपर समस्त चीजें अर्पण की जाएंगी। इसमें आपको अपने कागज के अंदर 104 रुपये आपको डालकर भेजने हैं और प्लीज़ बैंक अकाउंट में अगर आप पैसे भेजेंगे तो हम वो पैसे आपके अकाउंट में वापस रिटर्न कर देंगे, क्योंकि आपकी विश, आपके पैसे जिस दिन पूजा है उसी दिन खोले जाएंगे, उससे पहले नहीं खोले जाएंगे और आप ही के पैसे से ये पूजा कराई जाएगी। इस बड़ी पूजा का हिस्सा बनने के लिए आप जल्द से जल्द हमसे संपर्क करें। आपकी विशेष का इंतजार रहेगा और विशेष आपकी उसी दिन पूजा पर खुलेंगी। किस दिन होगी ये पूजा, ये जानकारी आपको मेरे चैनल पर जल्द से जल्द मिल जाएगी, लेकिन फिलहाल खत लिखना भेजिए। और हाँ, अगर पैसे नहीं हैं आपके पास तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको पैसे भेजने कंपलसरी हैं। मैं हूं ना, अगर जिनके पास पैसे नहीं है उनके पैसे मैं अपने परिवार की तरफ से खुद दूंगी, क्योंकि ये पूजा आपके भेजे हुए सब लोग भी पैसे भेज दे तो भी नहीं हो सकती।
बड़ी पूजा बड़ा खर्चा है। बस मैं चाहती हूँ आपकी कमाई, आपका पैसा शिवलिंग पर सीधा जाए, पंडितों के पास जाए और आपको उसका फल पूरी तरह से मिले। तो जो भी आप कर सकते हैं, चार रुपये भी भेज सकते हैं तो चार रुपये भेज दीजिए, लेकिन आप देने में समर्थ हैं और आपकी आर्थिक स्थिति सही है तो कंजूसी मत करिएगा, क्योंकि अगर आप कंजूसी करेंगे तो ऊपर वाला भी कंजूसी करेगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, लेकिन जल्द से जल्द अपनी विश बड़े खूबसूरत लाल रंग के पेन से लिखकर और मोली से बांधकर सफ़ेद कागज़ में जितनी जल्दी हमारे पास भिजवा सकते हैं उतनी जल्दी भिजवा दीजिए। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।